अकाली दल से मंत्री रही हर्चिमरत पौर बादल ने पत से स्तीफा दे दिया उनका स्तीफा मंदूर भी कर लिया गया है लेकिन अकालियों ने बिल को किसान दिरोधी बता रहा है महीं केंद्रिय कृशी मंत्री नरेंद्र तोमर ने कहा है कि बिल से किसानों को फायदा होगा, कुछ लोगों ने बिल को सही से पढ़ा नहीं है, उनसे बात की हमारे संबादता हिमांचु मिश्राने हमार साथ बातचीत करने के लिए कृशी मंत्री नरेंद्र सिंग तोमर, तोमर साब कल दो बिल आप लेके आये थे, एक फार्मर प्रड्यूज ट्रेडर कॉमर्स के लिए और एक उनकी जो है इंकम को एशोर करने के लिए, दोनों बिल आप कहा रहे हैं के किसानों के हित में हैं लेकिन आप ही की एक सहयोगी मंत्री थी, हर्सिमलत को और बादर, वो कह रहे हैं ये नहीं है, उन्होंने स्टीफा दे दिया कैबिनेट से, इन दोनों बिलों के खिलाफ। से संबंदे जो विद्यक है और दूसरा मूल यास्वसन और किसानों के करार से संबंदे हैं, ये दोनों बिल किसान के चीवन में करांतिकारी बदलाव लाने वाले हैं, ये दोनों बिल क्रसी को समरद करने वाले हैं, ये दोनों बिल किसान का साउरक्षन करने वाले हैं, ये दौनों बिल खिसान को मिनिमम मूली की गारंटी देते हैं और बाणिच ये वाला जो बिल है वो तीन दिन में खिसान को उसके उत्पाधन को बेशने के बाद बुक्तान की गारंटी देता है। MSP किसानों के लिए MSP पर भारत सरकार खरीद करती थी, खरीद करती है और आने वाले कल में भी खरीद करती रहेगी। MSP किसानों के सरकार का कोई टैक्स होगा ना कहें सरकार का कूल टैक्स होगा। MSP किसान के हितने है, किसान को समरद बनाने वाला बेल है और इस बिल का जो लोग विरोध कर रहे हैं उनको बिल पढ़ना चाहिए और अगर वो किसान के पक्षों को देखकर बिल को देखेंगे तो किसान का हित उनको दिखाई देगा। और अगर राजने दिख दिरिष्टी से देखेंगे तो राजनीती दिखाई देगी। वोटों की राजनीती तो नहीं है स्तीफे के पीछे उनके। पूछे नहीं मालूम क्या है मैं तो कुल मिलाके जिन सदस्यों ने अपना समर्थन दिया उनको दन्यवाद देता हूं जिनों ने नहीं दिया उनको भी दन्यवाद देता हूं